स्कूल लाइफ जो होती है एक बच्चे की, वो उसका फ्यूचर डिसाइड करती है। बच्चा बहुत कुछ सीखता है। स्कूल लाइफ एक इंसान की लाइफ का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो मैं आपको भी एक ऐसी GOLDEN OPPORTUNITY के बारे में बताऊंगी जिससे आप अपने बच्चे का फ्यूचर सिक्योर कर सकते हो, उसकी एजुकेशन इंश्योर कर सकते हो कि वो एक अच्छे स्कूल में पढ़ रहा है। स्पेशली जब पेरेंट्स के पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज नहीं होते, उन्हें इस चीज की बहुत ज्यादा टेंशन रहती है कि हम अपने बच्चे की एजुकेशन कैसे कवर अप करेंगे। तो मैं अभी आपको एक GOLDEN OPPORTUNITY बताऊंगी जो कि सिक्स टू ट्वेल्थ क्लास के लिए एक बहुत ही अच्छा स्कूल है एंड बिल्कुल ही वेल फंडेड गवर्नमेंट स्कूल्स हैं ये। And I can assure you that the जो एजुकेशन की क्वालिटी होगी वहां पे बहुत ज्यादा अच्छी है, टीचर्स अच्छे हैं एंड सारी चीजें अच्छी हैं। इंग्लिश मीडियम स्कूल है, नेशनल लेवल का स्कूल है, इंटरनेशनल लेवल पे भी उसके बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं। एंड मैंने पर्सनली जाके बच्चों से बात करी है स्कूल्स में, स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर देखा है, जो बच्चे ऑलरेडी इसी स्कूल में पढ़ रहे हैं एंड जो उस स्कूल से पास आउट हो चुके हैं, तो उन सब का एक्सपीरियंस जो था इस स्कूल को लेके that was very good, response बहुत अच्छा था। एंड I will not lie कि जब मुझे पहले इन स्कूल्स के बारे में पता चला था कि ये स्कूल्स हैं बिल्कुल ही गवर्नमेंट फंडेड है, तो मैंने इतना अच्छा एक्सपीरियंस एक्सपेक्ट नहीं करा था कि मैंने नहीं एक्सपेक्ट करा था कि सारी FITILITIES इतनी अच्छी होंगी। तो हमें जैसे मन में डाउट रहता है कि गवर्नमेंट फंडेड है, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं तो क्या ही FITILITIES होंगी, बट नहीं, बिल्कुल ही अलग एक्सपीरियंस था। तो that's why I am saying that it is the golden opportunity for the parents and for the students. जो पेरेंट्स अपने बच्चे की एजुकेशन के लिए टेंशन में रहते हैं कि हम उसकी कैसे रिसोर्सेज वगैरह प्रोवाइड करेंगे, सारी चीज़ें, बुक्स भी होती है, स्कूल की फीस भी होती है एंड अच्छे स्कूल की फीस आपको पता है कि कितनी ज़्यादा होती है। तो ये सही में GOLDEN OPPORTUNITY है आपके बच्चे की एजुकेशन के लिए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि स्कूल का नाम क्या है। These are the navodaya vidyalaya school. आप यहाँ देख रहे हैं that the under the ministry of education government of India, जो जवाहर navodaya vidyalaya, जो jnv कहते हैं जिन्हें हम इसे या फिर nvs कहते हैं, ये जो स्कूल्स हैं मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंडर आते हैं। ये स्कूल्स पूरे ही गवर्नमेंट फंडेड स्कूल्स होते हैं, जो सारी इनके लिए फंडिंग है वो सारी गवर्नमेंट की तरफ से आती है। ये स्कूल्स हर डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेंगे। अगर इंडिया में 598 डिस्ट्रिक्ट्स हैं तो आपको हर डिस्ट्रिक्ट में, हर स्टेट में ये स्कूल्स मिलेंगे एंड ऑल ओवर इंडिया इनकी कनेक्टिविटी रहती है। बच्चा एक स्कूल से दूसरे स्कूल में ट्रांसफर भी ले सकता है। तो अब हम इसके फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले तो है आपका कंप्लीटली free education एंड सबसे इंपॉर्टेंट बेनिफिट हमारे पास ये है कि these are cbse affiliated. आपने जो मोस्टली गवर्नमेंट स्कूल्स देखे हैं वो हमारे स्टेट बोर्ड से एफिलिएशन होती है उनके, but these schools are cbse affiliated. जितने भी आप प्राइवेट स्कूल्स देखते हो उनके टक्कर के स्कूल्स हैं and these are cbse affiliated, कि इनकी एफिलिएशन cbse, इनका सिलेबस, एग्जाम्स वगैरह सारे cbse के थ्रू होते हैं। And the second is these are English medium schools. Regional languages में भी आपको इसमें एजुकेशन मिल जाएगी, बट बच्चों के पास इंग्लिश मीडियम में पढ़ने का भी ऑप्शन रहता है। तो ये भी यहाँ पर भी आप टिक कर सकते हो अगर आप अपने बच्चे की अच्छी एजुकेशन चाहते हो। तो हम ऑब्वियसली किसी भी स्कूल में जाने से पहले हम देखते हैं कि किस बोर्ड से एफिलिएटेड है एंड क्या बच्चे को इंग्लिश मीडियम मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इस स्कूल्स में आपको नवोदय में cbse भी मिलेगा एंड आपको इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई भी मिलेगी। उसके बाद एक कंप्लीटली रेजिडेंशियल स्कूल्स हैं। कंप्लीटली रेजिडेंशियल स्कूल्स का मतलब क्या होता है कि बच्चा जो है वो स्कूल के हॉस्टल में रहेगा। अभी navodaya vidyalaya के जो स्कूल्स हैं उनके सेलिएंट फीचर्स क्या क्या हैं। एक तो स्टेशनरी वगैरह स्कूल की तरफ से प्रोवाइड होगी उसे मंथली, हर मंथ बच्चे को जितनी स्टेशनरी एक बच्चे को रिक्वायरमेंट होती है वो सारी मिलती है स्कूल की तरफ से। टेक्स्ट बुक्स, हर क्लास की text books, notebooks, pen, pencil सारा जो है वो स्कूल प्रोवाइड करेगा। That is हमारी जो गवर्नमेंट है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन है, उसकी तरफ से इनके लिए फंड्स आते हैं, हर बच्चे के लिए प्रॉपर फंड्स आते हैं। उसके बाद है यूनिफॉर्म। सिक्स क्लास, नाइन्थ क्लास में बच्चों को यूनिफॉर्म मिलती है। इस यूनिफॉर्म में सब कुछ, socks, sweaters, blazers, everything is included in this uniform. ये भी आपका गवर्नमेंट की तरफ से आता है यूनिफॉर्म्स भी। मेडिकल FITILITIES कि अगर बच्चा स्कूल में, हॉस्टल में कभी भी बीमार हो जाता है तो उसके लिए वहाँ पे बहुत अच्छी मेडिकल FITILITIES अवेलेबल रहेंगी। उसके बाद बेडिंग, जैसे मैंने आपको बताया कि these are the residential schools, ये स्कूल्स जो है आपकी रेजिडेंशियल है कि बच्चा जो है आपका हॉस्टल में रहेगा, तो हॉस्टल का जितना भी खर्चा है, उसकी बेडिंग का जितना भी सारा खर्चा आपका स्कूल बॉन्ड करेगा। उसके बाद है फूड, जो आपका मेस है, ऑब्वियसली बच्चा हॉस्टल में रह रहा है तो मेस की फैसिलिटी तो होगी ही, तो जो आपका मेस का सारा खर्चा है, खाना मैंने देखा है कि बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है यहाँ पे, मेस का सारा खर्चा भी आपके हॉस्टल के खर्चे में आएगा जो कि गवर्नमेंट देगी, आपको नहीं पे करना है। उसके बाद डेली उसकी जो भी आइटम्स रहती हैं छोटी मोटी, उन सब के लिए भी बच्चे को रिइंबर्समेंट या फिर उनको अलॉटमेंट हो जाती है। अगर आप बच्चे का एडमिशन स्कूल्स में कर देते हो तो आपके उसके हॉस्टल की, मेस की, टेक्स्ट बुक्स, यूनिफॉर्म, किसी भी चीज़ की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। एंड क्वालिटी इन सब चीज़ों की बहुत अच्छी रहती है एंड खाना, मेस का, हॉस्टल की फैसिलिटी सब बहुत अच्छा है। चलो ये सारा तो हो गया कि मेस अच्छी हो गई, फूड अच्छा हो गया, हॉस्टल अच्छे हो गए, यूनिफॉर्म मिल गई। उसके बाद एजुकेशन कैसी है, टीचर्स कैसे हैं, पर्सनलाइज टीचर गाइडेंस, हर बच्चे को जो वहाँ के टीचर्स हैं पर्सनली गाइड करते हैं। ये बात मैं ऐवें ही नहीं कह रही हूँ, मैंने बहुत बच्चों से बात करी है, सबका यही रिएक्शन था कि जो टीचर्स हैं बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, वो हर बच्चे पे पर्सनल ध्यान देते हैं, हर बच्चे को पर्सनली गाइड करते हैं उसके फ्यूचर के लिए, उसके जो भी डाउट्स होते हैं उनके कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए। तो येस, navodaya vidyalaya में जो टीचर्स हैं they provide personalise guidance to students. And school से अलग जो टाइम होता है उस टाइम पे बच्चों की एक्स्ट्रा क्लासेस भी लगती है, जिसमें बच्चा जाके टीचर से पर्सनली बात कर सकता है, कोई भी दिक्कत है या फिर कोई भी डाउट्स हैं स्टडीज से रिगार्डिंग या उसके फ्यूचर के लिए, वो सारी बातें एक्स्ट्रा क्लासेस में भी बच्चा जाके कर सकता है। उसके बाद है स्पोर्ट्स, तो स्पोर्ट्स की FITILITIES भी यहाँ पे ए वन है बिल्कुल, एंड इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है। यहाँ के स्पोर्ट्स के बच्चे मैंने कुछ कुछ देखे हैं जो इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स में जाके भी पार्ट लेते हैं। एजुकेशन के साथ साथ यहाँ पर स्पोर्ट्स पे भी बच्चे की एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज में भी पूरा ध्यान दिया जाता है। उसके बाद है इंटरनेशनल कंपटीशन, जो एजुकेशन से रिलेटेड इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन होते हैं यहाँ के बच्चे उसमें भी पार्ट लेते हैं। कुछ कुछ कॉम्पिटिशन ऐसे हैं जिसमें इंडिया, जो पूरे इंडिया को रिप्रेजेंट करने वाले कॉम्पिटिशन होते हैं, उसमें भी नवोदय से बच्चे सेलेक्ट होते हैं। हमारी गवर्नमेंट नवोदय से बच्चे सेलेक्ट करती है and they represent at the national level and training for the I I Ts. एक दक्ष नाम की फाउंडेशन है जो कि नवोदय से हर साल 80 या 100 बच्चे उठाती है एंड उन्हें आई आई टीज में एडमिशन के लिए प्रिपेयर करती है, जिसमें से दक्ष फाउंडेशन ने नवोदय के 80 बच्चों को तैयार करा था, उसमें सेवेंटी नाइन, 79 बच्चों की सिलेक्शन आपकी आई I T में हुई थी। अब देखिए कितना ज्यादा पास आउट रेट है, कितना ज्यादा सिलेक्शन रेट है कि 80 बच्चों में से जो आपके 79 बच्चे हैं वो सिलेक्ट हुए थे। इतना तो नेशनल लेवल पे भी नहीं होता जितना दक्ष फाउंडेशन ने navodaya vidyalaya के बच्चों को ट्रेन करके मतलब उनका सिलेक्शन रेट दिया है। अब बात आती है कि हाँ, आपने इतनी सारी FITILITIES तो बता दी कि हाँ इतना सब कुछ है, बट यहाँ पे एडमिशन कैसे लिया जाता है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे लोग हैं जो अभी भी इस चीज़ के बारे में अवेयर नहीं है कि हाँ कुछ नवोदय नाम से जवाहर navodaya vidyalaya jnv करके भी स्कूल्स हैं। तो अब हम जानते हैं कि इनका एडमिशन प्रोसीजर क्या होता है, किस किस क्लास में आप एडमिशन ले सकते हो एंड एडमिशन होता कैसे है। तो उसके लिए आपका एंट्रेंस एग्जाम होता है by the name of jnvst, that is Jawahar navodaya vidyalaya selection test. ये आपका तीन क्लासेस के लिए होता है। एक तो बच्चा सिक्स क्लास में एडमिशन ले सकता है, एक नाइन्थ क्लास में ले सकता है एंड इलेवेंथ क्लास में। तो सिक्स क्लास में बच्चे को अगर एंट्रेंस लेना है तो फिफ्थ क्लास में उसे इस एग्जामिनेशन का फॉर्म भरना होगा। अगर नाइन्थ क्लास में एडमिशन लेना है तो एट्थ क्लास में जब बच्चा होगा तब वो अपना examination form, entrance form fill करेगा एंड इलेवेंथ क्लास के लिए टेंथ क्लास का बच्चा फॉर्म फिल कर सकता है। तो तीन क्लासेस में एडमिशन होता है, सिक्स में, नाइन्थ में एंड इलेवेंथ में। इसके फॉर्म्स अराउंड के ईयर एंड टाइम पे निकलते हैं, that is October to November में इसके फॉर्म्स निकलते हैं एंड जो एंट्रेंस होता है वो आपका अप्रैल में होता है। एंट्रेंस आपका अप्रैल में होता है। इस साल के फॉर्म्स हैं वो आपके नाइन्थ और इलेवेंथ के लिए तो डेट्स निकल चुकी हैं, बट सिक्स क्लास के लिए आपकी लास्ट डेट अभी बची है, that is पंद्रह दिसंबर। अगर अभी भी कोई पेरेंट ये वीडियो देख के फॉर्म भरना चाहता है तो उसकी लास्ट डेट सिक्स क्लास के लिए आप भर सकते हो अभी भी, that is पंद्रह दिसंबर। तो अगर आप सिक्स क्लास में आपका बच्चा एडमिशन ले लेता है तो सिक्स टू ट्वेल्व तक की आपकी उसकी एजुकेशन की पूरी टेंशन फ्री हो जाओगे आप। एंड बिलीव मी उसे एक अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा बड़े होने के लिए, अच्छा एनवायरनमेंट मिलेगा चीजों को सीखने के लिए, समझने के लिए, अच्छी एजुकेशन मिलेगी। तो अगर अभी भी आप फॉर्म भरना चाहते हो तो आप फॉर्म फिल कर सकते हो। हमने फॉर्म कैसे फिल करना है, किस वेबसाइट पर जाके फिल करना है, उस पर हम वीडियोज इसकी ऑलरेडी बना चुके हैं। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक पर जाके देख सकते हैं या फिर आपको यहाँ पर भी वीडियो का लिंक दिख जाएगा। एंड प्लीज गाइस, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। एंड अगर आपको कोई भी दिक्कत है इन स्कूल्स के बारे में, इसके एंट्रेंस के रिगार्डिंग, प्रिपरेशन के रिगार्डिंग आपको कोई भी डाउट्स हैं या कुछ भी आपको जानकारी लेनी है तो आप कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर सकते हैं। We will definitely reply to your comment. Thank you.